बेइज्जत लोगों को इज्जत देने का काम इस देश के अंदर अगर किसी ने किया है तो बाबा साहब आम्बेडकर ने किया है। और सारा देश जानता है कि पेशवाओं ने और ब्राह्मणवादियों ने, ये तो कोई भी नहीं है। जो अभी राष्ट्रपति जी का जो अपमान हो रहा है, हज़ारों सालों से जिन लोगों को भारत के ज़मीन पर थूकने का अधिकार नहीं था, जिन लोगों को इस देश के अंदर अपनी परछाई तक उनकी यहाँ पे पाप माना जाता था, ऐसे हज़ारों न जाने कितने अपमान बर्दाश्त करके हमारे लोग आगे बढ़े हैं। लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो राष्ट्रपति जी हैं, आपको ये मालूम होना चाहिए कि अपमान ज्योतिराव फुले का भी हुआ था। जब सखाराम परांजपे के बारात से ज्योतिराव फुले को निकाला गया, लेकिन ज्योतिराव फुले ने अपने अपमान का सही सही बदला लिया और इसी पूना में पेशवाई को गाड़ने का काम किया। अपमान शाहू महाराज का भी हुआ था, अपमान बाबा साहब का भी कदम कदम पे हुआ था। इसलिए सवाल अपमान का नहीं है। ये जो दलित, पिछड़े, आदिवासी, बहुजन समाज के लोग हैं, हजारों सालों से इस देश के अंदर उनका अपमान होता है, लेकिन अपमान का बदला लेने की ताकत वही इंसान करता है जिसके अंदर मान सम्मान होता है, स्वाभिमान होता है। इसलिए अगर राष्ट्रपति जी आपके अंदर मान सम्मान स्वाभिमान है कि नहीं, ये आपके बर्ताव से हमें नज़र आ रहा है। और शायद आपको मालूम होगा कि बाबा साहब और गांधी जी का जो भी झगड़ा था, वो झगड़ा किसी प्रॉपर्टी के लिए नहीं था। बाबा साहब आम्बेडकर पहले से ही ये चाहते थे कि मुझे जितने भी मेरे समाज के नेता बने, प्रतिनिधि बने, विधायक बने, सांसद बने, मंत्री बने, बाबा साहब चाहते थे वो मान सम्मान और स्वाभिमान का आंदोलन चलाने वाले लोग बने। और इसका विपरीत गांधी जी चाहते थे कि आपके हजारों विधायक बने, आपके हजारों सांसद बने, मंत्री बने, लेकिन वो सब के सब गुलाम होने चाहिए। जैसे आप जानते हैं कि किसान खेतों में पंछियों से अपना माल बचाने के लिए खेतों में जैसे बिजुड़ा खड़ा करता है, तो ऐसे बिजुड़ों की तरह चाहे वो राष्ट्रपति हो या देश के हजारों सांसद हो, विधायक हो, जितने भी हमारे देश के अंदर शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब के सांसद और विधायक हैं, ये सब के सब अपमानित ज़िंदगी जीने वाले लोग हैं। इसलिए मैं इस बात से मुझे कोई भी किसी भी प्रकार की मुझे मुझे आश्चर्य नहीं होता है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस का यही चरित्र है। ये राष्ट्रपति के साथ ऐसा बर्ताव करते हैं। तो आप सोचिए, मैं मीडिया के माध्यम से पूछना चाहता हूं कि देश का सबसे बड़ा पद कानूनी तौर पे संविधान के हिसाब से सबसे बड़ा पद राष्ट्रपति का है। अगर भारतीय जनता पार्टी के नेता, भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के सारे जितने भी मनुवादी जहरीली सोच के लोग हैं, ये लोग अगर राष्ट्रपति का इतना बेइज्जत करते हैं तो ये देश के आम दलितों के साथ ये कितना बुरा और कितना घिनौना बर्ताव करते होंगे, इसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं।